हेलो स्टूडेंट्स, ये नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है स्क्रीन में, कह रहा है show that area of the triangle contained between the vectors A and B, vectors A and B is one half of the magnitude of vector A cross vector, ठीक है। अब यहाँ पे एरिया ऑफ ट्राइंगल बोला है, सबसे पहले मेरे को दो वेक्टर लेने हैं ए और बी, इनके बीच का इसको मैंने मान लिया वेक्टर ए, ठीक है, इसको मैंने मान लिया vector, vector A cross B, मतलब यहाँ से ऐसे जा रहा है इस तरफ, ठीक है। ये एंगल कितना हो गया, थीटा। अब क्या करो, पहले आप एक ट्राइंगल कंप्लीट कर लो, तो ये मैंने ट्राइंगल यहाँ से कंप्लीट कर लिया, ठीक। अब एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता है, half of base into perpendicular, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो, ये मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया, ठीक। This is the perpendicular O P Q, इसको मैंने आर मान लिया, पी आर, ठीक। अब <clears throat> सबसे पहले आप इस परपेंडिकुलर का लेंथ निकाल लो, ठीक है। अब सबका मैं मैग्नीट्यूड ले रहा हूँ, तो वेक्टर ए को सिंपली ये लिखूंगा वेक्टर पी, या मॉड भी लिख सकते हैं जैसा आपका मर्जी है, ठीक। तो अब देखो यहाँ पे इस ट्राइंगल में लगाओ, इन ट्राइंगल, इन ट्राइंगल कौन सा ट्राइंगल हो, P O R, P O R आपने लिया, ठीक है। क्या लोगे ट्राइंगल पी ओ आर में, अब मुझे पी आर हाइट निकालना है, क्योंकि एरिया हाइट निकालने से ही आएगा, बेस तो मेरे को पता है ए के बराबर है। अब हाइट का कैसे क्या लगाओगे, देखो ये निकालना है और ये हाइपोटेनस दिया है, तो साइन थीटा लगा दो। क्या होता है sine theta, sine theta is perpendicular, perpendicular हो गया पी आर अपॉन हाइपोटेनस, वो हो गया ओ पी। तो पी आर किसके बराबर हो गया, पी आर हो गया ओ पी साइन थीटा, ठीक। तो पी आर बराबर हो गया ओ पी किसके बराबर है, अगर मैग्नीट्यूड की बात करें तो मॉड बी के, मॉड बी साइन थीटा, ये मुझे पी आर की वैल्यू मिल गई। अब एरिया ऑफ ट्राइंगल, ठीक है। अच्छा अब देखो <clears throat> आपको पता है vector A cross vector B का फॉर्मूला क्या होता है, mod A mod B sine theta और एन कैप, ठीक। अब कह रहा है magnitude of A cross B, तो इसका मैंने मॉड ले लिया, अगर इसका मॉड लूँगा तो इस पूरे का भी मॉड हो जाएगा, जब इस पूरे का मॉड लूँगा तो ये जो यूनिट वेक्टर है इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो अपन इसको रिमूव कर सकते हैं, जैसे मैंने ये, ये लिया ना मॉडुलस, तो आप इसको यूनिट वेक्टर एन को आप रिमूव कर सकते हो, इसकी अब कोई ज़रूरत नहीं है। <clears throat> अब ध्यान दो, ये मॉड बी साइन थीटा किसके बराबर है, पी आर के बराबर, ठीक। मॉड बी साइन थीटा बराबर है पी आर के, मतलब हाइट के, पी आर को मैं एच ले लेता हूँ, ठीक, हाइट के बराबर। तो ये मुझे मिल गया मॉड ए, और ये जो मॉड बी साइन थीटा ये आपका पी आर हो गया, पी आर। चलो अब इसको भी मैं वो लिख देता हूँ, वेक्टर ए को मैं लिख सकता हूँ ओ क्यू, इसका बेस हो गया, ओ क्यू गुणे पी आर। <clears throat> ये हो गया mod of vector A cross vector B. अब कह रहा है इज वन हाफ। अब देखो ये ओ क्यू मतलब बेस आ गया और पी आर मतलब हाइट आ गया। एरिया ऑफ ट्राइंगल होता है half of base into height, तो यहाँ भी टू मल्टीप्लाई कर दो और यहाँ पे टू डिवाइड कर दो, ठीक। अब देखो इससे क्या बन गया, इससे बन गया mod of vector A cross vector B is, ये हो गया टू टाइम्स ओ क्यू गुणे पी आर बटे दो। अब <clears throat> ओ क्यू, अब यहाँ ध्यान से देखो, ओ क्यू आपका बेस हो गया, पी आर आपका हाइट हो गया और उसका हाफ, तो half of base into height क्या होता है, ये हो गया mod of vector A cross vector B is equal to two times of area of triangle O P Q. ये ट्राइंगल था ना, देख लो, इसको मैं यहाँ शिफ्ट कर देता हूँ आपको, ओ पी क्यू, ठीक। तो आपका आ गया, तो क्या मिल गया आपको, area of triangle finally O P Q is equal to one by two of mod of vector A cross vector B. यही प्रूफ करना था, देख लो यहाँ पर। Between that is one half of the magnitude of A cross B. Area of triangle is one half of the magnitude of A cross B. So I hope it is clear to you. Thank you for watching. Bye bye. Keep loving, keep supporting, and please अगर पसंद आया तो फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना, और जो भी आपके सहेला सहेली है ना, फ्यूचर पार्टनर जो भी हों आपके, सबके साथ शेयर कर देना। Thank you, bye bye.